rajasthan प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता एवं jaipur शहर जिला अध्यक्ष प्रताप सिंह खाचरियावास ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के नियमों के अनुसार एनकाउंटर के बाद cbi जांच होना एक कानूनी प्रक्रिया है, लेकिन यह स्पष्ट हो गया कि राज्य की भाजपा सरकार ने आनंदपाल का फर्जी एनकाउंटर कराया। उस फर्जी एनकाउंटर की जांच से बचने के लिए भाजपा सरकार ने जोधपुर हाईकोर्ट में केवीएट लगाई, जिससे कोर्ट से आनंदपाल के परिजन cbi जांच की मांग करें तो राज्य सरकार उसको रोकने के लिए कोर्ट में उपस्थित हो सके। हाईकोर्ट में केवीएट लगाने से यह स्पष्ट हो गया है कि सरकार की दाल में कुछ काला है। अब सरकार गोलियां चलाकर आंदोलन को कुचलना चाहती है। लोकतंत्र के नियमों के अनुसार गांधीवादी तरीके से धरने प्रदर्शन करना, नारेबाजी करना प्रदेश की जनता का संवैधानिक अधिकार है और इस अधिकार से यदि वंचित किया जाएगा तो हम चुप नहीं रहेंगे। आनंदपाल एनकाउंटर प्रकरण की cbi जांच की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे उनके परिजन और सर्व समाज समिति के लोगों द्वारा 12 जुलाई को जो श्रद्धांजलि सभा आयोजित की गई, उस श्रद्धांजलि सभा में पुलिस द्वारा की गई फायरिंग और फायरिंग के बाद एक व्यक्ति लालचंद शर्मा की मौत और दो व्यक्तियों के गोली लगने से घायल होने के लिए राज्य की भाजपा सरकार और पुलिस प्रशासन जिम्मेदार है। सरकार यह भली भांति जानती है कि सांवराद गांव में लाखों लोग श्रद्धांजलि सभा में जुटेंगे। इसके बावजूद राज्य की भाजपा सरकार ने समस्या का समाधान करने की बजाय लोगों को भड़काने के लिए आग में घी डालने का काम किया। गृह मंत्री सरकार ने गोलियां चलाई, वो गोली आंदोलनकारियों द्वारा चलाई हुई बताई। इससे बड़ा सफेद झूठ कोई गृह मंत्री और सरकार बोल नहीं सकती। अब सब सच सामने आ गया है। किसी भी पुलिस वाले को गोली नहीं लगी, पुलिस वालों पर किसी धारदार हथियार से हमला नहीं हुआ। पुलिस ने जो चोटें आई वो पत्थर लगने से आई। इतनी बड़ी भीड़ द्वारा यदि अगर पुलिस हमला किया जाता तो बहुत बड़ी संख्या में पुलिस वाले घायल हो सकते थे। खाचरियावास ने कहा कि सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि अपनी एक गलती को छुपाने के लिए गोलियों के जरिए और माओ की कोख उछाड़ने की कोशिश ना करें। महेंद्र सिंह गोली लगने से गंभीर हालत में एसएमएस में अपना इलाज करवा रहा है। लालचंद की मौत के लिए भाजपा सरकार जिम्मेदार है और सांवराद में जो लोग घायल हुए और पुलिस के घायल होने के लिए भी भाजपा सरकार जिम्मेदार है। यदि सरकार समय रहते सही फैसला करती तो यह स्थिति नहीं बिगड़ती। किसी भी एनकाउंटर के बाद cbi जांच मांगना परिजनों का और मरने वाले के सद्भावना रखने वालों का संवैधानिक अधिकार है। और भी खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।